नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारा, if Q zero comma one is equidistance from P five comma minus three and R six comma x comma six, find the values of x, also find the distance Q R and P R. यहाँ पे बेटा हमें दिया गया है, क्या, क्या कहते हैं, क्यू से क्या कहते हैं पी एंड आर की जो डिस्टेंस है वो सेम है, इक्वल डिस्टेंस है, तो हमें निकालना है एक्स की वैल्यू। ये करेंगे कैसे, हमारा बेटा जैसे यहाँ, यहाँ वन हो गया, two three four five six seven, ये यहाँ पे यक्स होता है, वाई हमारा one two three four five six seven, इसी तरह हमारा माइनस नहीं, यहाँ पे हमें ज़रूरत ही नहीं है, वाई एक्सिस पे minus one minus two minus three minus four minus five. अब बेटा यहाँ पे देखो हमें निकालना क्या है, जैसे हमारा यहाँ हो गया क्यू हमारा जो है ज़ीरो कॉमा वन दिए गए, तो हमारा ज़ीरो कॉमा वन कहाँ आएगा, मतलब ज़ीरो यहाँ होता है, ज़ीरो ज़ीरो यहाँ होता है, और वन हमारा वाई वन है, मतलब कि यहाँ पे होगा, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा ज़ीरो कॉमा वन यहाँ पे होगा हमारा, ये क्यू पॉइंट है। और फिर इक्वल डिस्टेंस है, मतलब पी जो है फाइव कॉमा माइनस थ्री दिया गया है, फाइव हमारा यक्स है, यक्स और क्यू हमारा माइनस थ्री कहाँ होगा, इधर होगा, माइनस थ्री यहाँ, यहाँ पे हमारा यहाँ पे पी पॉइंट जो हुआ क्या हुआ, फाइव कॉमा माइनस थ्री। अब हमारा जो आर पॉइंट है वो सिक्स है, तो यक्स कॉमा सिक्स होगा, वाई हमारा सिक्स है, पॉजिटिव है, मतलब कि यहाँ कहीं आएगा, यहाँ कहीं पे बेटा हमारा आर यक्स कॉमा सिक्स, तो यक्स कॉमा सिक्स हमारे यहाँ है, तो हमें यक्स कॉमा सिक्स ये नहीं पता ना कि हमारा पॉजिटिव इधर है कि इधर है, तो हम यहाँ भी लिख सकते हैं यक्स कॉमा सिक्स आर की जो पॉइंट है। तो हमें अब इसकी डिस्टेंस निकालनी है, मतलब ये जो सेम डिस्टेंस पे है, मतलब पी क्यू और क्यू आर हमारे सेम डिस्टेंस पे है, सेम, मतलब कि ये चाहे इधर हो चाहे इधर हो बेटा, अगर दो ही केस यहाँ पे पॉसिबल हैं, क्योंकि यार हमारा यहाँ हो यहाँ होगा तब भी हमें दो ही डिस्टेंस निकलेगी, Q R and P Q. अगर आर यहाँ पे होगा बेटा हमारा तब भी हमारा दो ही क्या कहते हैं केस निकलेगा, Q R and P Q. तो अब चलो इसको निकालते हैं बेटा। अगर हम जैसे पी क्यू लेते हैं, पी क्यू पहले हम पी क्यू लेते हैं, P and Q, P Q जब लेंगे बेटा तो यहाँ हमारा क्या होगा, तो क्या दिया गया है कि क्यू आर हमारे Q R equal to P R, P R दिया गया है, तो हम पहले निकालेंगे बेटा क्यू पी, क्यू पी निकाल रहे हैं यहाँ से क्यू एंड पी। तो जब क्यू पी निकालेंगे तो एक्स वन हमारा।
क्या हो और एक्स टू हमारा क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। वाई वन हमारा वन हो जाएगा और वाई टू हमारा क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। अब हम बेटा क्यू पी का जो डिस्टेंस का फार्मूला होता है लगाएंगे, यहाँ फार्मूला नहीं लिखेंगे हम क्योंकि हम फार्मूला लिख चुके हैं बेटा। तो यह डायरेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे एक्स टू हमारा कितना है, फाइव माइनस जीरो का whole square plus Y two हमारा कितना है, माइनस थ्री और माइनस वन का होल स्क्वायर, तो हमारा क्या आ जाएगा, फाइव का whole square plus minus four का होल स्क्वायर। यहाँ माइनस फोर का करेंगे तो हमारा सिक्सटीन आ जाएगा। इसको जब हम ऐड करेंगे बेटा तो हमारा आ जाएगा forty one unit, forty one unit आ गया। अब इसी तरह हम बेटा क्यू आर का निकालेंगे, क्यू आर का निकालेंगे। यहाँ क्यू है, यहाँ पे आर है, इन दोनों के बीच का जब डिस्टेंस निकालेंगे बेटा हमारा क्यू आर, तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स वन क्या हो जाएगा हमारा जीरो हो जाएगा, एक्स टू हमारा एक्स हो जाएगा और वाई वन हमारा बेटा वन हो जाएगा और वाई टू हमारा सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ हम डिस्टेंस का फार्मूला लगाएंगे तो क्या हो जाएगा बेटा, एक्स माइनस जीरो का whole square plus six minus one का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा बेटा एक्स का होल स्क्वायर प्लस फाइव का होल स्क्वायर। तो यहाँ बेटा हमें क्या मिला, मिला हमारा x square plus twenty five. अब यहाँ पे बेटा हम क्या बताए थे कि हमारा क्यू आर इक्वल टू नहीं क्यू पी, फिर से लिख देते हैं बेटा, Q P equal to Q R. तो हमारा Q P equal to Q R है, तो यहाँ हम निकालेंगे क्या, पहले इसको करेंगे तो यहाँ मिल जाएगी Q, Q P equal to Q R करेंगे तो हमारा क्यू पी की वैल्यू क्या आई है, अंडर रूट फोर्टी वन आया है, और क्यू आर हमारा क्या है बेटा आया है x square plus twenty five. तो अब इसका हम क्या करेंगे, इस पहले दोनों साइड का स्क्वायर करेंगे, squaring both side, squaring both side, दोनों साइड का जब स्क्वायर करेंगे तो हमारा अंडर रूट हट जाएगा। तो इधर हमारा जाएगा फोर्टी वन, इधर आ जाएगा x square plus twenty five. तो जब बेटा हमारा फोर्टी वन माइनस इधर आएगा twenty five is equal to two हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ हमारा कितना बचा, यहाँ बचेगा हमारा sixteen equal to x square. तो एक्स का जब हम करेंगे तो हमारा प्लस माइनस फोर आ जाएगा, मतलब हमें जो एक्स की वैल्यू मिली वो plus four and minus four. तो यहाँ पे बेटा अगर हम प्लस फोर लेंगे तो हमारा प्लस फोर इधर आएगा, एक्स का प्लस फोर हमारा यहाँ पे आएगा, और अगर माइनस लेंगे हमारा तो यहाँ पे माइनस फोर आएगा। एक्स की हमें, हमने बोला था ना कि दो केस हमारे यहाँ पे पॉसिबल हैं, तो इसलिए यहाँ पे माइनस फोर इधर आएगा और प्लस फोर हमारे इधर आएगा। तो ये हो गया। अब हमें यहाँ बेटा क्या निकालना है, Q R and P R, Q R and P R के बीच का हमें डिस्टेंस निकालनी है।
अब बेटा यहाँ हमें मिल गया, तो अब हमें यहाँ क्यू आर के बीच का डिस्टेंस निकालना है, मतलब क्यू आर चाहे यहाँ से निकालें और चाहे यहाँ से निकालें, ठीक। तो हमें लेकिन बेटा चाहे जिधर से निकालेंगे हमें सेम ही मिलेगा। हम यहाँ से यहाँ निकालते हैं क्यू आर की डिस्टेंस, तो हमारा जब क्यू आर लिखेंगे, क्यू आर इक्वल टू, तो एक्स वन हमारा कितना होगा, ज़ीरो हो गया, और एक्स टू बेटा हमारा कितना हो गया, माइनस फोर, क्योंकि हम माइनस वाला ले रहे हैं, ये पॉइंट ले रहे हैं, तो यहाँ पे माइनस फोर है तो माइनस फोर हो गया। और वाई वन हमारा कितना है बेटा, वन है, और वाई टू हमारा कितना है बेटा, सिक्स है। तो अब हम वैल्यू निकालेंगे, क्यू आर के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, तो यहाँ हम वाई टू एक्स टू हमारा कितना है, माइनस फोर है, माइनस जीरो, एक्स वन हमारा जीरो है, प्लस का whole square plus Y two हमारा सिक्स है, माइनस वन का होल स्क्वायर। तो यहाँ आ जाएगा हमारा बेटा माइनस फोर का whole square plus five whole square. तो जब इसको करेंगे बेटा हमारा आ जाएगा फोर फोर जा sixteen plus twenty five equal to under root forty one. हमें जो क्यू आर की वैल्यू मिली बेटा वो फोर्टी वन मिली, अंडर रूट फोर्टी वन मिली। जब बेटा हमारा देखो यहाँ पे क्यू आर की जो डिस्टेंस है वो अंडर रूट फोर्टी वन आई। अब हमें पी एंड आर के, पी और आर की डिस्टेंस निकालनी है यहाँ से यहाँ तक की। जब हमारा इतना क्या कहते हैं अंडर रूट टू आए तो मतलब ये जो है इसका दुगना हो जाएगा। तो हम क्या लिख देंगे, पी आर की जो हमें डिस्टेंस मिलेगी वो टू रूट फोर्टी वन आ जाएगी। अगर हम अभी निकालेंगे तब भी हमारा यही आएगा बेटा। लेकिन यहाँ पे देखो जब इतनी दूर की डिस्टेंस हमारी क्या आ रही है, root four, root forty one आ रही है, तो जब इसका करेंगे तो हमारा इसी का दुगना हो जाना, क्योंकि सेम डिस्टेंस पे है ये बेटा। तो यहाँ हमारा इसीलिए लिख दिए टू रूट फोर्टी वन आ गया। अगर हम पी आर की वैल्यू निकालना भी चाहें, अगर हम पी आर की वैल्यू निकालेंगे भी तब भी हमारा यही आएगा बेटा, तो इसलिए यही हमारा आंसर हो गया। तो हमें क्या यहाँ बताना था, क्यू आर नहीं क्यू, हाँ Q R and P R की हमें डिस्टेंस बतानी थी। तो क्यू आर हमारा कितना आया बेटा, क्यू आर हमारा आया under root forty one and P R हमारा कितना है टू रूट फोर्टी वन। तो यही हमें बेटा यहाँ पे निकालना था। सेवन पॉइंट वन का बेटा लास्ट क्वेश्चन टेन दिएगा, find a relation between X and Y such that the point x comma y is equidistance from the point three comma six and minus three comma four. मतलब कि हमें यक्स कॉमा वाई से जो दो पॉइंट दिए गए हैं ये इक्विडिस्टेंस पे, मतलब जैसे हमारा ये यहाँ पे P point x comma y, तो जो हमारा यहाँ से सेम डिस्टेंस पर इक्विडिस्टेंस पे कोई पॉइंट है, ये जैसे हमारा ए हो गया थ्री कॉमा सिक्स और इसको हम बी मान लेते हैं माइनस थ्री कॉमा फोर, मतलब ये दोनों से इक्विडिस्टेंस पे हैं दोनों पी से। तो हम क्या निकालेंगे बेटा, ए पी निकालेंगे और पी बी हमारे सेम है, तो क्या करेंगे पहले, तो let, let P x comma y is equidistance, equidistance from point Point A three comma six and B minus three comma four. तो हम बेटा हमारा क्या हो जाएगा, A, A P equal to B P, मतलब हमारा ए पी जो है बी पी के इक्वल होगा। अब हम निकालेंगे क्या, पहले बेटा ए पी निकालेंगे। जब ए पी निकालेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, यक्स वन क्या हो जाएगा, यक्स वन थ्री हो जाएगा और यक्स टू बेटा यक्स हो जाएगा। वाई वन हमारा क्या हो जाएगा बेटा, सिक्स हो जाएगा और वाई टू हमारा वाई हो जाएगा, वाई हो गया। अब निकालेंगे कैसे, A P under root distance का फार्मूला, यक्स टू हमारा क्या है, यक्स है माइनस थ्री का whole square plus Y two Y है माइनस वाई वन सिक्स है, सिक्स का होल स्क्वायर। तो A P equal to under root x minus three का whole square plus Y minus six का होल स्क्वायर आ गया, इतना आ गया। अब हम इसी तरह बेटा निकालेंगे बी पी, बी पी निकालेंगे, यहाँ पे हम बी पी निकालते हैं। बी पी निकालेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, यक्स वन क्या हो जाएगा बेटा हमारा यक्स हो जाएगा और यक्स टू क्या हो जाएगा बेटा माइनस थ्री हो जाएगा और वाई वन हमारा क्या हो जाएगा वाई हो जाएगा और वाई टू हमारा कितना हो जाएगा बेटा फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे हम डिस्टेंस का फार्मूला निकालेंगे बी पी का, तो अंडर रूट क्या हो जाएगा, यक्स टू कितना है बेटा हमारा माइनस थ्री, माइनस थ्री एक्स का whole square plus Y two कितना है, वाई टू फोर है और वाई वन माइनस वाई है का होल स्क्वायर। तो हमारा क्या है B P equal to under root minus three minus x का होल स्क्वायर और प्लस फोर माइनस वाई का होल स्क्वायर। अब हमारा बेटा ए पी निकल गया और बी पी निकल गया और यहाँ पे हमारे ए पी और इक्वल टू बी पी है, A P equal to B P है, तो हम इसकी वैल्यू रख देंगे। ए पी हमारा कितना है, ए पी है एक्स माइनस थ्री का whole square plus Y minus six का whole square equal to B P हमारा कितना है बेटा under root minus three minus x का whole square plus four minus Y का होल स्क्वायर। तो आप दोनों साइड क्या कहते हैं अंडर रूट लगा है बेटा, तो हम क्या कहते हैं squaring both side, squaring both side, दोनों साइड का जब स्क्वायर करेंगे तो हमारा अंडर रूट हट जाएगा बोथ साइड। तो जब अंडर रूट हट जाएगा बेटा हमारा क्या बचेगा एक्स माइनस थ्री का whole square plus Y minus six का होल स्क्वायर इक्वल टू इधर क्या बचा हमारा माइनस थ्री माइनस एक्स का whole square plus four minus Y का होल स्क्वायर। अब बेटा हमारा यहाँ पे हर जगह स्क्वायर दिख रहा है, तो क्या ए, ए माइनस बी का हम फार्मूला लगा देंगे। यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स माइनस बी का जब फार्मूला लगाएं तो यहाँ आ जाएगा x square plus nine minus three two जा सिक्स एक्स प्लस यहाँ वाई पे लगाएंगे तो हमारा क्या आ जाएगा y square plus six six जा thirty six minus six two जा ट्वेल्व वाई हो जाएगा। अब इधर ऐसे करेंगे बेटा तो हमारा जाएगा थ्री थ्री जा नाइन प्लस एक्स स्क्वायर और फिर क्या आ जाएगा माइनस माइन प्लस थ्री टू जा सिक्स प्लस सिक्स नहीं माइनस सिक्स एक्स आएगा minus six x minus six x फिर हमारे यहाँ क्या आ जाएगा प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन सिक्सटीन वन मिनट बेटा। हाँ बेटा, ये हमारा सिक्सटीन हो जाएगा, फिर प्लस क्या कहते हैं प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा, फिर माइनस फोर टू जा एट वाई हो जाएगा। अब बेटा यहाँ देखो हमारा क्या क्या कैंसिल हो गया, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी हमारा एक्स स्क्वायर है, कैंसिल हो गया। यहाँ हमारा प्लस नाइन है, इधर भी हमारा प्लस नाइन है, तो ये दोनों कैंसिल हो गए। यहाँ पे हमारा प्लस वाई स्क्वायर है, यहाँ पे हमारा प्लस वाई स्क्वायर है, ये भी कैंसिल हो गया। अब बचा हमारा क्या बेटा, यहाँ पे बचा माइनस सिक्स एक्स और यहाँ से हमारा प्लस सिक्स है तो इधर आएगा तो ये भी माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा। यहाँ पे माइनस ट्वेल्व वाई है और यहाँ पे हमारा बेटा माइनस एट वाई है, तो इधर आएगा तो हमारा प्लस एट वाई हो जाएगा। इजकल टू यहाँ पे हमारा सिक्सटीन है, प्लस सिक्सटीन है और इधर हमारा प्लस थर्टी सिक्स है, तो इधर आ जाएगा तो माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा। अब इसको ऐड करेंगे तो हमारा हो जाएगा माइनस ट्वेल्व एक्स, फिर यहाँ पे जब हम माइनस करेंगे तो हमारा यहाँ आ जाएगा minus four y equal to जब यहाँ पे हम माइनस करेंगे तो हमारा हो जाएगा माइनस ट्वेंटी। तो यहाँ जब बेटा हम माइनस कॉमन ले लेंगे, माइनस फोर कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ जाएगा फोर थ्री ज़ा twelve x plus plus y, plus y बचेगा बेटा हमारा, और इधर हमारा माइनस ट्वेंटी बचेगा। तो इससे माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, फिर फोर फोर फाइव जा ट्वेंटी, यहाँ पे हमारा फाइव आ गया। अब three x plus y equal to five, तो हमें थ्री एक्स एंड वाई के बीच का रिलेशन ही निकालना था बेटा, इन दोनों के बीच का, तो हमारा क्या आ गया three x plus y equal to five. ये हमें बेटा यहाँ पे इसकी रिलेशन ही बतानी थी, तो रिलेशन हमारा इसके बीच जो आया x three x plus y equal to five हमारा इसका रिलेशन आ गया। अब बेटा हम देखेंगे हमारा इस seven exercise seven point one complete हुआ। अब हम seven point two exercise seven point one two देखेंगे, पहले उसके हम इंट्रोडक्शन देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।